What do we eat? Do we find some ingredients common for different food items? ये बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारा जो इंग्रेडिएंट, जो इंग्रेडिएंट्स है वो कॉमन भी होता है। Discuss in class. So where do these ingredients come from, ये कहाँ से आता है, अब इसका थोड़ा पता करना है, ठीक है। Food materials and sources. It may be easy for us to guess, guess the source of food of the ingredients that we listed in table 1.2. Fruits and vegetables for instances, uh, 1.2 है, where do they come from? Plant से आता है of course. What are source of rice और वाई और wheat? We may have seen paddy और wheat, uh, filled with rows and rows of plants which give us these grains. तो जो भी सोर्स ऑफ राइस है या फिर जो वीट है, you may have seen paddy और wheat filled with rows and rows of plants which give us these grains. बिल्कुल सही बात है। अगर आप, अगर आप गांव से बिलोंग कर रहे हैं तो आप, अगर आप गांव से बिलोंग कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ आपको बहुत ईजी आपने देखे होंगे कि पैडी का पूरा फील्ड है, वीट का फील्ड है, ठीक है। And raw plants give us these grains. And then there are some food items like the milk, eggs and meat which come from the animal. ये बात बिल्कुल सही है कि वो कहाँ से आ रहा है भाई, तो वो एनिमल से आ रहा है। तो ये क्या प्लांट सोर्स है या आपको सोर्स ऑफ फूड इंग्रेडिएंट्स है, एनिमल सोर्स है, तो ये सब कुछ आपको दिख रहा है। तो प्लांट सोर्स में आपने पैडी बता दिया, वीट बता दिया, एनिमल सोर्स में क्या बताया, मिल्क बताया, एग बताया, मीट बताया, ठीक है। तो ये सब कुछ क्या है, ये सब, ये सब आपको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं कहाँ से कौन सा सोर्स आ रहा है। Let us take the food items listed earlier and try to find out where they come from. The ingredient and their source. Some example are listed in the table 1.3 and fill in, fill in the blanks and table 1.3 and add more example to the list. इस लिस्ट आपको और भी चीज़ आपको ऐड करना है, ठीक है। Sources of food grains, paddy field, wheat grains transported है, ठीक है। तो अब इसमें देखिए, अब यहाँ पर क्या है, मान लीजिए कि अगर, अगर यहाँ पर ये पैडी है और ये वीट है, तो इसमें क्या है, तो ये ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है, ये यहाँ से जा रहा है। तो आप इसे एक टॉपिक में पढ़ेंगे एग्रीकल्चर में इन सब के बारे में क्या क्या प्रॉब्लम होता है, ठीक है। ये जो पैडी है, वीट है, इसके ट्रांसपोर्टेशन में जो आप इसको लेके जा रहे हैं, जो आप इसको क्या क्या प्रॉब्लम होता है वो लोग एग्रीकल्चर में लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स है used in the prepare food items and their sources. जैसे कि इडली है, तो इडली के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, राइस चाहिए, उड़द दाल चाहिए, साल्ट चाहिए, वाटर चाहिए। सोर्स क्या है, प्लांट है। चिकन करी है तो चिकन चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, ऑयल चाहिए, घी चाहिए, वाटर चाहिए। सोर्सेस क्या है, चिकन, अगर आप इसमें देखेंगे तो चिकन का सोर्स एनिमल है, स्पाइस का सोर्स क्या है, प्लांट है, घी, ऑयल का सोर्स क्या है, प्लांट और एनिमल है, वाटर का क्या है, सी वगैरह है, ठीक है। तो ये सब कुछ आप इसमें देख सकते हैं। खीर अगर आप बना रहे हैं तो मिल्क है, राइस है, शुगर है, तो मिल्क किसका है, एनिमल से, राइस किससे है, प्लांट से, शुगर किससे है, वो भी आपको प्लांट से आ रहा है, ठीक है, शुगर कैन से।
What do we conclude from the activity 3? Plant are source of food. Plants क्या है? सोर्स ऑफ फूड है। Ingredient like the grains, cereals, vegetable and fruits. Animal provides us with milk, meat product, meat product and eggs. Cows, goats and buffaloes are some common animals which give us milk. ये हमें मिल्क देते हैं। Milk and milk produce product like the butter, cream, cheese and curd are used all over the world. Can you name some other animals which give us milk? बिल्कुल सही बात है, गॉट है, आपको वुल वगैरह भी है, ठीक है, आपको कैमल वगैरह भी है। तो आप, आप जैसे लोकेशन में जा, आप जाएंगे आपको उस तरह का मतलब बेसिकली आपको मिल्क आपको मिलेगा। कॉज है, कॉ है, ठीक है। तो मतलब इस इन सारे जो आपको मिल्क आपको मिलता है। जब आप देखते होंगे जब आपको डेंगू वगैरह किसी को अगर हुआ होगा तो उस कंडीशन में लोग बोलते हैं कि मतलब जो गॉट का जो मिल्क है, गोट का, उसका मिल्क पीना चाहिए। तो अब वो भी चीज़ है, ठीक है। अभी आप देखिए plant parts and animal product as food. Plant are one source of our food. Plant जो हमारे एक सोर्स ऑफ फूड है। विच पार्ट्स ऑफ प्लांट्स, वो कौन सा पार्ट ऑफ प्लांट्स है जो कि जो हमें फूड प्रोवाइड करता है। तो अब यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनता है। अगर आप इसको अगर आप थोड़ा सा अगर आप इसको इनडायरेक्टली अगर आप लेंगे तो वो लोग, अ, जब आप घटना चक्र जब आप सॉल्व करेंगे तो वहाँ पे आपको ये सब दिखता है कि कौन से पार्ट का आप, कौन सा पार्ट आप ईट कर रहे हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर इसने मेंशन किया और इसको फर्दर आगे बताएगा। We eat many leafy vegetable, हम लोग बहुत सारे लीफी वेजिटेबल खाते हैं। We eat fruits of some plants, sometime roots भी खाते हैं, sometime stems and even flowers. अब यहाँ पर इसने दे दिया है ये सारा चीज़। अब आपको इसने इसका एग्जाम्पल नहीं बताया है। अब आपको, अब आपका ड्यूटी है कि जब आप जाएंगे ना, अगर आप घटना चक्र वगैरह अगर आप पास है, या फिर अगर आप ऐसे भी लिख देंगे कि रूट कौन कौन से प्लांट का हम लोग ईट करते हैं, स्टेम किसका किसका करते हैं, इसका तीन चार को, तीन चार पाँच इसका फूड का नाम है उसको लिख लीजिए और एग्जाम यहाँ से पूछता है फ्लावर का क्या क्या खाते हैं। आपको बताओ कि एप्पल का हम लोग कौन सा पार्ट खाते हैं, ठीक है। एप्पल क्या रियल में एक फ्रूट है, ठीक है। और ठीक है, तो ये हो गया आपको। Have you ever eaten pumpkin, क्या आपने कभी पम्पकिन खाया है, ठीक है। अब आप इसमें देखिए, flower dipped in the rice paste and fried, try it, ठीक है। Some plants have two और मोर एडिबल, ईटेबल पार्ट्स, एक प्लांट में दो से बिल्कुल दो से ज़्यादा एडिबल पार्ट हो सकते हैं। Seeds of the mustard plants give us oil and the leaves are used as a vegetable. जो सीड ऑफ जो मस्टर्ड प्लांट है, मस्टर्ड मतलब क्या होता है बताओ भाई, जो आपने सरसों देखा है, ठीक है, सरसों जो प्लांट होता है उसको ऑयल भी यूज़ करते हैं और उसका लीफ भी यूज़ करते हैं, यूज एज द वेजिटेबल। जब आप, अगर आप गांव में रहे हैं तो आप इसको आप देख पाएंगे, ठीक है। Can you think of different parts of the banana plants that are used as a food, ठीक है। Think of more example where two और more parts of a single plant are use as a food. आप इसका एग्जाम्पल आप मुझे बताना दो या तीन का, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। अब इसको देखो भाई यहाँ से Different edible part of the plant में क्या है भाई, एक आपको प्राइमरी है, प्राइमरी रूट होता है, एक आपको सेकेंडरी रूट होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, रूट सिस्टम। ये पूछा जाता है कि रूट सिस्टम में क्या आता है, तो प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों आ गया। ऊपर का भाग क्या है, शूट सिस्टम। तो फ्लावर है, फ्रूट्स है, लीफ है, स्टेम है, लीफ है, बड्स है, यहाँ पर नोड है, इंटर नोड है। तो नोड और इंटर नोड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नोड और इंटर नोड। जब आप शुगर केन जब आप पढ़े, जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर ये कंसेप्ट आता है नोड और इंटर नोड वाला, ठीक है। जब आप, जब आप उस पर क्वेश्चन लगाएँगे तो आप जो क्वेश्चन पहले लगाया वो उस चीज़ को मतलब समझ पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर plants part as a food, brinjal curry, इस इंग्रेडिएंट क्या है, ब्रिंजल है, chilli as a spices and any others, oil from the ground nuts, mustard, soybean and other plants. Plant part, plant part which gives us the ingredients, brinjal है तो ये फ्रूट है, और चिलीज वो क्या है, plants part which gives us ingredient, वो कौन सा इंग्रेडिएंट दे रहा है, तो अच्छा वो फ्रूट से मतलब मिल रहा है। ये क्या है, ऑयल जो है ये किससे मिल रहा है आपको, सीड से मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो तीन आप यहाँ पर और ऐड करिए, एक दो तीन, तीन है तो आप एक और ऐड करिए। अगर, अगर आप ब्रिंजल करिया बना रहे हैं तो उसमें क्या क्या है, ब्रिंजल है, पार्ट ऑफ द प्लांट जो कि आपको ये देता है, ठीक है, वो कौन सा पार्ट देता है, ये ब्रिंजल, चिली, ऑयल, ठीक है। Do not try to taste unknown plants around you to see it they are edible, some plants could be poisonous. बिल्कुल सही बात, कुछ कुछ प्लांट जो पॉइजनियस भी होते हैं। एक्टिविटी फोर क्या है, from all food items you have listed in table 1.3, choose these items whose ingredients are obtained from the plants. Which part of plants, identify these and list the food items and plants part as shown in table 1.4.